ये आकाश्वाणी है। इस विशे में चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ जुड़े हैं राम मनोहर लुहिया अस्पताल के डॉक्टर संजीत पानेसर। ये वाइरस यूजुली वाइड अनिमल्स प्राइमरली जो डॉक्ट फैमली है। इसके लब आपकी वाइड अनिमल्स जैसे हम जैकल्स हैं, मंकीज हैं। इवन वाइड अनिमल्स में पिग्स वगरा भी हम इंक्लूड करते हैं। इनकी बाइड या इनके द्वारा करे हुए स्क्रैच अगर वो किसी इंसान को होता है तो उनसे फैलती है। डॉक्टर संजीत, रेबीज के लक्षण क्या होते हैं इनसानों में भी और जानवरों में भी। रेबीज के लक्षण बैसिकली जो इसका वाइरस है वो नर्वस टिशु जो हमारी ब्रेन से आने वाली नसे हैं उन नाडियों को इंफेक्ट करता है। तो जिस समय रेबीज किसी एनीमल को अफेक्ट करता है तो वो एनीमल के अंदर उसको ब्रेन को और मस्ल टिशु को और सलाइवरी ग्लैंड्स को इन सब टिशु के अंदर आनिमल के अंदर वाइरस प्रोपगेट हो इंक्रीज होने लगता है नमबर में। तो जो एनिमल है उसको एक बिमारी वाली situation, sick हो जाता है एनिमल, एनिमल जो बिमार होगा तो उसके लक्षन ये रहेंगे, वो interact नहीं करेगा, वो secluded सा cornered out रहेगा, अगर कोई pet एनिमल है तो वो playful नहीं रहेगा, अगर कोई भी एनिमल उसकी vicinity में आए, या कोई भी इनसान आता है vicinity में, तो there is a propensity कि वो bite कर ले, या उसको जपट ले, अब जो human beings हैं, उनके अंदर disease transmit होता है एनिमल की bite से ही, तो जब एनिमल उन्हें human being को bite करेगा, तो virus एनिमल के bite वाले area के through, या जहां पर अगर पंजाम आ रहा है, तो उस area के body में transmit होके, फैलने लग पड़ता है nervous tissue के अंदर, अब क्योंकि दिमाग के tissue में affect होती है, nerves जो हैं, जाके connect होती है, तो जो human being है, उसके अंदर जो area affect होता है, वो होता है कि वो निगल नहीं पाता चीजों को, उसकी body जो है वो अकडाव में चली जाती है, यदि कोई भी हम उसको liquid या कोई चीज खाने को या निगलने को देते हैं, even light से भी वो irritation होती है, और even sound के response की वज़ा से भी ये रहता है, usually animal अगर rabies से पीडित है, तो वो 10 दिन के अंदर अंदर usually expire कर जाता है, हमर जाता है, और human beings के अंदर भी अगर rabies होना किसी rabbit animal की bite से शुरू हो गया है, तो human being के अंदर भी time may vary, but death हो जाती है डॉक्टर पाने से मेरे जहन में एक सवाल आया है कि rabies virus क्या जानवरों में पहले से होता है, या फिर ये virus कहां से आता है जानवरों में? rabies की जो virus की cycle है, वो wild animals के अंदर ही रहती है, तो usually ऐसा नहीं है कि ये environment में, कहीं पानी में या soil में होता है, rabies virus animal के थूरू ही animal को transmit होता है तो wild animals के साथ, forest area में, एक animal जो infected है, वो multiple animals के जब संपर्क में आता है, तो उनके थूरू उन animals कोड़ता है और पर्यावरण में जिस समें इंसान जाता है, forest areas के अंदर, या ऐसे wild animals के संपर्क में अपने जो sniffers होते हैं, या scout dogs होते हैं, वो contact में आजते हैं, या wild का कोई monkey ही, जो कि incubation, जिसको infection है, वो ही area में आके bite कर देगा, तो it gets transmitted from animal to animal However, man becomes an accidental host, human being जो है, वो उस cycle का हिस्सा नहीं है, अबर अचानक से कभी न कभी उन animal के संपर्क में आने से human being को होती है ब्यमारी डॉक्टर पानिस से, rabies से सुरक्षा या बचाव के लिए क्या हम कोई preventive vaccine ले सकते हैं पहले? Rabies क्योंकि बिमारी ऐसी है कि यदि हो जाएगी तो बचाव नहीं हो पाता, तो इससे सुरक्षा के लिए बचाव ही इलाज है अगर rabies होने के chances हैं लोगों को, जैसे जो लोग forest area में काम करते हैं या जो लोग veterinary doctors हैं या जो लोग kennels चलाते हैं या pet जिनके पास हैं या dog lovers या animal lovers होते हैं जिनको risk है कि उनको हो सकता है animal bite हो जाए, care करता है animal की तो उन लोगों के लिए there is already a regimen कि हम उनको anti-rabies vaccine की doses देते हैं तीन doses लगती हैं अगर हम intra-dermal schedule देते हैं और दो doses लगती हैं अगर हम intra-muscular schedule follow करते हैं उनका कुछ day इसका हिसाब है कि intra-dermal schedule में क्योंकि तीन doses लगती हैं वो 0, 7, then day 21 or 28 और जो intra-muscular dose उसमें 0 and 7 लगती है तो इनसे क्या है कि अगर इंसान को कभी bite होती है किसी animal की तो he is partly protected against ravies पार्टली protection में इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जब vaccine होता है उसका एक effect होता है कि every three years उसके लिए booster चीए होता है हमारे को जो लोग in professions में हैं और intra-dermal regimen जब हम देते हैं तो उसके अंदर भी animal bite के बाद उनको दो doses vaccine की लगती हैं बट उसके protection रहती है जी डॉक्टर पानिसर आपने काफे महत्वकून जानकारी दिये हैं हमारे श्रोताओं को क्योंकि आजकर लोग rabies से बहुत जादा डरे हुए है और काफी भ्रम है इस विमारी को लेकर इन भ्रांतियों को दूर करने को लेकर मेरा अगला सवाल आपसे यह है कि कि किसी rabies infected ज उसका behavior बदल जाता है? विजुली खाने पीने की चीजों को निगलने में या अचानक से तेज आवाज हो इन चीजों से irritable behavior रहता है इंसान ज़्यादा irritable रहता है और सिर्फ एक चीज है कि जब rabies virus किसी को affect करता है तो उसकी जो mass patient हमारे को खाना या पानी निगलने की मदद करती हैं गले के अंदर यह mass patient दिमाग से control होती हैं तो दिमाग का वो हिस्सा affect होता है कि वो निगल नहीं पाता इवन अपने saliva को भी निगल नहीं पाता तो अक्सर उसके मुझ से आपको थूक या लार जो है वो निकलती हुई दिखाई देगी तो लोग इस चीज को यह मान लेते हैं कि यह जानवर कि तरह हो गया है वो इसलिए थूक निगल नहीं पा रहा है इसलिए वो बाहर देख रहा है हमारे को इंसान irritable रहता है एंड उसको fever वगरा symptoms बाकी भी आ सकते हैं विश्व भर में हर साल लगभग 60,000 लोगों की मृत्यू रेबीस से होती है और इसमें से 40 प्रतिशत बच्चे होते हैं जो इस बिमारी से पीड़ेत हो जाते हैं किसी जानवर के काटने के बाद तुरंद लोगों को क्या कदम उठाने चाहिए ताकि रेबीस को फैलने से रुका जा सके अगर किसी भी इंसान को कोई जानवर काट लेता है तो पहली चीज होती है कि धैर्य रखे और घवराएं नहीं साबुन और पानी ये दो चीजें बहुत ही इंपोर्टन्ट हैं रेबीस के प्रिवेंशन के लिए जहां पर भी जानवरने पंजा मारा है या जप्टा है उस जखम को चलते पानी के नीचे अगर साबुन हो तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं भी है तो चलते पानी के ज़्यादा अफेक्ट ना कर सके और जिसमें आपने उसको चलते पानी के नीचे जखम को धोलिया कम से कम 20 मिनिट तक धोनोता है जखम वाले एरिया को और नजदी की जो भी आपके स्वास्ते के अंदर हो वहां पर जाके एंटी रेबीस वैक्सीन आती हैं अलग अलग नाम सकते हैं उसकी तो उसे जरूर निगरानी में रखें उसे माने नहीं उस जानवर को उस जानवर को मारना इलाज नहीं है अगर उस जानवर को बिमारी है रेबीस की तो वह 10 दिनों में मर जाएगा और यदि वह 10 दिन के बाद तक जिंदा है तो मतलब उस जानवर को बिमारी नहीं थी तो मन से आपके वो शंका दूर हो जाती है कि ये जानवर रेवी से पीडित नहीं था तो आप अपना इंजेक्शन का जो कोर्स है उसमें आखरी इंजेक्शन फिर छोड़ सकते हैं ये भी एक आप्शन होती है कुछ-कुछ लोग ये बताते हैं कि हम ट्रैवलिंग क याद रहता या नहीं पता लगता है कि किस जानवर ने काटा था तो उन सूरत में भी हमें जखहम को दोना है और टीका करण का कोर्स पूरा करना है डॉक्र साब ये वैक्सिनेशन लेने के बाद क्या रेवीज रिलाप्स हो सकता है ये नहीं मैं युजिली हम ये मान कर चलत उनको अगर हमने pre-exposure profile access दे रखा हो मतलब बचाव के लिए already उन्होंने injection ले रखे हो या फिर किसी को जानवर काटने के बाद हमने vaccination जल्दी से जल्दी शुरू कर दिया हो अगर किसी बंदे को bite हुई थी और उसने टीका करन नहीं कराया और वो कुछ सालों के बाद या कुछ महीनों के बाद rabies से पीडित होके आता है अस्पताल तब टीका करन का उसको फाइदा नहीं होता इसलिए हम क्याते हैं कि जो जखम होता है तो जल्द से जल्द जाके टीका करन शुरू कराएं तो आपको rabies नहीं होगी जी डॉक्टर साब भारत में animal birth control यानि की ABC rules है stray dogs के लिए लेकिन जैसा कि हम सब जानते हैं उन rules का पालन पून रूप से नहीं हो रहा है आप इस विशे में हमारे श्रूताओं को क्या जानकारी देना चाहेंगे यह एक debatable issue है कि जो हमारे stray animals हैं उनका ABC करने की कोशिश करती है सरकार dog population को control करने की कोशिश करती है क्योंकि वो stray हैं तो मैं श्रूताओं को यही message देना चाहाँगा कि यदि corporation से आते हैं लोग जानव animal lovers हैं वो animal को बाहर ने निकलने देते बंद कर लेते हैं कि corporation वाले ना पकड़ के लिए देखिए corporation वाले अगर पकड़ते हैं उनको ठीका करन करते हैं जानवर का और sterilize करके छोड़ देते हैं sterilization का विशे animal rights के हिसाब से debatable है पर जो ठीका करन है जो जानवर का वो करते हैं व उसको corporation के हाथ नहीं जाने दिया तो उसका टीका करन नहीं हुआ तो जिस जानवर को टीका नहीं लग रखा तो वो लगभग उतना ही risky हो जाता है जितना की एक बिना टीका लगा animal है तो कल को उसको अगर जानवर को अंदर वाइरस चला जाता है तो वो जितने भी लोगों क सब्सक्राइब करें तो आप उसके लिए उनसे बात कर सकते हैं जी डॉक्टर साब इस बार वर्ल्ड रेबीस डे की थीम है ओल फॉर वन वन हेल्थ फॉर ओल इस थीम का क्या उद्देश है आप इस पे अगर थोड़ा प्रकाश दाने तो इस बार की जो थीम है ओल फॉर व सब्सक्राइब को एक साथ लेना चाहते हैं तांकि हम एनिमल पॉपुलेशन का भी ध्यान रख सकें एंड इड़ सेम टाइम्स इंसानों का भी ध्यान रख सकें तांकि रेबीस के अगेंस हमारी जो फाइट है वह हम हैल्थ सिस्टम के अंदर एक कंप्लीट तरीके से कर सके अचुली आइडिया है कि हम एराइडिकेट कर दें उनमूलन कर दें रेबीस का 2030 तक कैसे ट्रांस्मेट होता है अनिमल से अनिमल में रहता है तो यदि रेबीस के अनिमल ही नहीं होंगे साइकल में तो जो स्ट्रे हैं उनके अंदर भी रेबीस का वायरस नहीं आएगा और जो पैट अनिमल हैं उनमें भी रेबीस का वायरस नहीं आएगा तो उस चीज के लिए हमें अलग-अलग स्टेक होल्डर्स हैं अलग-अलग मिनिस्ट्रीज हैं और जनता जनारधन का इसमें बहुत इंपोर्टनेट बहत्व है क्योंकि उनकी कोपरेशन से और उनकी अवेर जी डॉक्टर पानिसर आपने हमारे साथ इस चर्चा में भाग लिया और हमें इतनी महत्वपून जानकारी दी इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद अभी आप सुन रहे थे विश्व रेबिज दिवस रेबिज से बचाव और उपचार पर चर्चा इसमें भाग ले रहे थे राममनोहर लोहिया अस्पताल के डॉक्टर संजीत पानिसर और आकाश्वानी संवाधाता दीक्षा सक्सेना ये कारिक्रम आकाश्वानी के समाचा सेवा प्रभाग द्वारा प्रस्तुत किया गया इसे आप हमारे मुबाइल एब न्यूज और या